जय मसीह की। आज के इस एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। आपके साथ आज मैं सुसमाचार बांटना चाहती हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार तीसरा अध्याय। वहां हम यीशु और निकोदेमुस के बारे में पढ़ते हैं। निकोदेमुस जो यहूदियों के सरदार थे, ऐसा मान लीजिए जैसे कि आज के दिनों में जैसे हमारे पास्टर होते हैं, पादरी लोग होते हैं, उसी तरह से वो यहूदियों के सरदार थे और उनको सारा नियम, धर्म, इन चीजों के बारे में बहुत ही ज्ञान था। लेकिन उनके दिल में कुछ तो एक प्यास था, कुछ तो एक उत्सुकता थी कि ये सारी धार्मिकता के बारे में तो उनको मालूम है, वो सब कुछ वो करते भी आ रहे हैं, लेकिन कुछ तो है जो यीशु मसीह के बारे में जो है स्पेशल है, अलग है। और वो जानने के लिए वो रातों रात यीशु मसीह के पास आ पहुंचते हैं। दूसरा वचन ऐसा कहता है, यूहन्ना रचित सुसमाचार तीसरा अध्याय, उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, हे रबी, हम जानते हैं कि तू परमेश्वर की ओर से गुरु होकर आया है, क्योंकि कोई इन चिन्हों को जो तू दिखाता है, यदि परमेश्वर उसके साथ ना हो तो नहीं दिखा सकता। तो उनके दिल में कुछ तो ये बात उनको समझ में आ गया कि यीशु मसीह जो है रबी है, वो गुरु है, और जो चमत्कार उनकी सेवकाई में प्रकट हो रही है, जिस तरह से वो परमेश्वर के वचन को बांट रहे हैं, कुछ तो उनके बारे में अलग है। वो एक साधारण मनुष्य नहीं, वो परमेश्वर की ओर से आए हुए नबी हैं, ऐसा उनको समझ में आया। यीशु ने उसको उत्तर दिया, मैं तुझसे सच सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे से ना जन्मे तो परमेश्वर का राज्य नहीं देख सकता। Praise God. If you are not born again, you cannot see the kingdom of God. ऐसा कुछ मसीह ने उनसे कह दिया। तो निकोदेमुस ने उससे कहा, मनुष्य जब बूढ़ा हो गया तो कैसे जन्म ले सकता है? वो जो है बिल्कुल प्रैक्टिकल रूप से सोचने लगे कि अरे ये मसीह क्या कह रहे हैं कि अभी दूसरा जन्म लो। वो अपने खुद के बारे में सोचने लगे कि देखो मैं तो इतने उम्र का हो गया, और अगर वो मेरे से कुछ और कह देते कि देखो तुम इस पहाड़ पर चढ़ जाओ या इस चीज को बलि रूप से अर्पण कर लो, या मैं जो है इतना पॉइंट तुमको बता रहा हूं, ये सब बातों को तुम्हें मानना पड़ेगा, अगर ऐसा कुछ बोल देते तब तो आसान था। लेकिन मसीह ने कुछ और ही उनसे कह दिया कि तुम्हें जो है एक बार और नए सिरे से तुमको जन्म लेना पड़ेगा। तो ये नेचुरली बोलने लगे कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, वह अपनी माता के गर्भ में दूसरी बार प्रवेश करके जन्म ले सकता है? एक क्वेश्चन पूछने लगे, क्योंकि जन्म लेने के बारे में केवल निकोदेमुस को केवल एक ही कॉन्सेप्ट उनके मन में है। शरीर में जन्म आदमी कैसे लेता है? वो अपने माता के गर्भ से जब पैदा होता है तभी उसका जन्म होता है। तो फिर ये दूसरे जन्म का बात, नए जन्म का बात यीशु मसीह क्या कह रहे हैं? तब यीशु ने उत्तर दिया, मैं तुझसे सच सच कहता हूं, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से ना जन्मे तो वह परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता है। क्योंकि जो शरीर से जन्मा है वह शरीर है, और जो आत्मा से जन्मा है वह आत्मा है। अचंभा ना कर कि मैंने तुझसे कहा तुझे नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है। Praise God. तो मसीह यहाँ ये क्लियर करते हैं कि देखो तुम जिस तरह के जन्म की बात कर रहे हो मैं वो नहीं कर रहा। हर एक आदमी इस दुनिया में आता है, उसका शरीर में जन्म होता है, वो अपनी माता के गर्भ में से उसका जन्म होता है। लेकिन मसीह कह रहे हैं कि देखो वो तो तुम्हारा पहला जन्म है, लेकिन there is something called being born again. नए सिरे से तुमको जन्म लेना पड़ेगा अगर तुम्हें परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना है तो। पर वो शरीर में जन्म नहीं, परंतु जल और आत्मा से जन्म लेने के बारे में यीशु मसीह उनको जो है यहाँ पर सीख देने लगते हैं। Praise God. हम क्या समझते हैं इसमें से? देखिए, हर एक मनुष्य जो इस पृथ्वी पर पैदा होता है वो पाप में जन्म लेता है। ऐसा नहीं कि उसने कुछ गलत कर दिया और वो पापी बन गया। जब हम अपनी माँ के गर्भ में हैं तभी जो है, जैसा कि भजन संहिता में the psalmist says, you know, my mother bore me in sin. जब से आदम जो है पहला मनुष्य, वो पाप में गिर गया, हर एक व्यक्ति जो इस दुनिया में पैदा होता है वो पापी ही जन्म होता है। ऐसे मान लीजिए जैसा उसका नेचर ही ऐसा बन गया।
मैंने इस बात पर बहुत ध्यान दिया है कि आप छोटे बच्चों को देख लीजिए, उनको कौन सिखाता है कि वो लड़ाई करे, कौन सिखाता है कि मारपीट करे, गंदी बातों को बोले, या वो जो है सेल्फिश बन जाए, स्वार्थी बन जाए, है ना। हम उनको अच्छी बातें सिखाते हैं, लेकिन बुरी बात तो मान लीजिए जैसे कि उनके डीएनए में है, उनके अंदर में किसी ने उन बातों को लिख लिया कि झगड़ा करो, वो सिखाने की जरूरत नहीं है, है ना। दूसरे से जो है अपने वो छीन लेते हैं, है ना, ये तो मेरा खिलौना है। छोटे बच्चे तक आप उनके नेचर को देखेंगे तो आप समझेंगे कि देखो मनुष्य पापी है। और रोमियो की पुस्तक में हम पढ़ते हैं, है ना, कि कोई धर्मी नहीं, एक भी नहीं, कोई समझदार नहीं, कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं, सब भटक गए हैं, सब के सब निकम्मे बन गए हैं, कोई भलाई करने वाला नहीं, एक भी नहीं। जब परमेश्वर मनुष्य को देखता है तो उनका ये कहना है कि देखो तुम में से एक भी भला नहीं, सारी मनुष्य राशि जो है पाप में जो है पड़ गई, और इस कारण से जो है हम पिता परमेश्वर से दूर हो गए। ये पाप जो है पिता परमेश्वर से जो है हमको अलग कर देती है। और जैसा हम समझते हैं कि पाप का जो फल है वो मृत्यु है। The wages of sin is death. और इसी मृत्यु से हमें बचाने के लिए ऐसा कोई नहीं जो ये दाम चुका पाए, कोई मनुष्य नहीं जो ये दाम चुका पाए। लेकिन तभी जाकर के जो है यीशु मसीह में पिता परमेश्वर ने हमारे लिए ये बहुत बड़ा सैल्वेशन का प्लान बना दिया कि पिता परमेश्वर ने खुद अपने बेटे को इस धरती पर भेज दिया और वो बिना पाप किए 33 साल तक इस पृथ्वी पर जिए और उसके बाद सारे मनुष्यों के पाप को उन्होंने अपने ऊपर ले लिया। वही हम क्रूस के बलिदान के रूप में देखते हैं। हालेलुया, प्रेज गॉड। ऐसा कौन सोच सकता था? ये परमेश्वर का प्रेम है कि पाप में फंसे हुए व्यक्ति को छुटकारा देने के लिए उन्होंने खुद ये प्लान बनाया, अपने इकलौते पुत्र को उन्होंने इस धरती पर भेज दिया। हालेलुया। और वो क्रूस पर बलिदान हो गए। क्यों यीशु मसीह को इतना कष्ट सहना पड़ा क्रूस में? इसलिए नहीं कि उन्होंने कुछ बुरा किया, इसलिए नहीं कि उन्होंने कोई पाप किया, परंतु सारे मनुष्य के पाप को उन्होंने अपने ऊपर ले लिया। हालेलुया। ये पिता परमेश्वर का प्लान था और वो क्रूस पर मारे गए, गाड़े गए और तीसरे दिन जो है वो जी उठे। And this sacrifice was a perfect sacrifice for the sin of the whole mankind.
और इसको जो यीशु मसीह जो तीसरे दिन जी उठे, ये इस बात का सबसे बड़ा सबूत है कि इस सैक्रिफाइस को, इस बलिदान को, क्रूस के बलिदान को पिता परमेश्वर ने स्वीकार कर लिया। हालेलुया। और जो कोई भी व्यक्ति, आज यही सुसमाचार है, यही जो है हमारे लिए रक्षा का मार्ग है कि आज जो कोई भी व्यक्ति यीशु मसीह को स्वीकार करता है, जो कोई आज पिता परमेश्वर के सम्मुख आकर के इस बात को समझ लेता है कि हे पिता परमेश्वर, मैं पापी हूं, मैं अपने आप को कभी जो है, मैं अपने आप की सहायता नहीं कर सकता, इस पाप से छुटकारा दिलाने वाला और कोई भी नहीं है। और जब आप क्रूस के बलिदान को समझ जाते हैं कि यीशु मसीह ने मेरे पाप को अपने ऊपर ले लिया, उस क्रूस में जो है मुझे लटकना चाहिए था, वो सारी पीड़ा जो है वो मेरी है, लेकिन मुझे नरक से बचाने के लिए, मुझे पाप से बचाने के लिए यीशु मसीह ने मेरे पाप का जो है दाम चुकाने के लिए क्रूस पर अपना लहू बहाया। Thank you Jesus, hallelujah. इसीलिए आज मेरे अच्छे कर्मों के द्वारा नहीं, इसलिए नहीं कि मैं कुछ करूं, परंतु अगर आप यीशु मसीह पर विश्वास करेंगे तो ये उद्धार आप पा लेंगे। Hallelujah, hallelujah. अगर आप यीशु मसीह के करीब आए और ये समझ जाएं कि ये मेरे पाप का दाम जो है यीशु मसीह ने चुकाया है, और अगर आप यीशु मसीह को अपना प्रभु स्वीकार करेंगे, अपना रक्षक स्वीकार करेंगे, तो उनके लहू के द्वारा 2000 साल पहले जो लहू बहाया गया, हालेलुया, वो आज भी जीवित है, आज भी प्रबल है और महान है। आपके पापों को धो देने का जो है शक्ति उसके अंदर में है। There is power in the blood of Jesus to wash away all your sins. कितनी भी बुरी जिंदगी में आज आप क्यों ना फंसे हो, आपके जिंदगी का प्रॉब्लम आज क्या कुछ भी ना हो, अगर आप मसीह के सम्मुख आते हैं, हालेलुया, और उनकी सहायता मांगते हैं, उनको स्वीकार करते हैं अपने दिल में, तो आपके पापों को क्षमा करने के लिए उनका लहू काफी है। हालेलुया। और पिता परमेश्वर आपको अपने बेटे और बेटी के रूप में जो है स्वीकार कर देते हैं। इसी तरह से एक मनुष्य स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करता है। This is the way a man can enter into the kingdom of God. और ये अनुभव इतना महान है, पवित्र आत्मा के द्वारा ये अनुभव आपकी जिंदगी में इतना बड़ा एक रियलिटी बन जाता है कि सचमुच ये अनुभव एक दूसरा जन्म लेने के बिल्कुल सिमिलर है। It is just like being born again, once again.
By spirit. Hallelujah. पवित्र आत्मा के द्वारा एक दूसरा जन्म लेने के समान है ये हमारा एक्सपीरियंस। तो ये सुसमाचार आज जो कोई भी आप लोग सुन रहे हैं, और अगर आप इस अनुभव में आज तक नहीं आ पाए हैं, तो ये हमारी दुआ है, ये हमारी प्रार्थना है और ये हमारा निवेदन है आपसे कि आज ही आप जहां कहीं भी हो, अपने कमरे में हो, हो सकता है आप अकेले हो, हो सकता है आप भीड़ में हो, रास्ते में हो, अस्पताल में हो, जहां कहीं भी हो, आप अपनी आंखों को बंद करके, हाथ को जोड़ करके आप प्रार्थना कीजिए कि हे मसीह, मैं आपको अपना उद्धारकर्ता स्वीकार करना चाहता हूँ। यीशु मसीह के अलावा कोई भी और ऐसा व्यक्ति नहीं जिन्होंने आपके पापों का दाम चुकाया है, जिन्होंने आपके पापों के लिए अपने जीवन को अर्पण कर दिया है। Praise God. तो यही रक्षा का मार्ग है, यही उद्धार का मार्ग है। पवित्र आत्मा इन दिनों में अगर आप परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं और प्रार्थना करते हैं तो इस रास्ते में आपकी अगुवाई करेगी और इस नए जन्म का अनुभव आपकी जिंदगी में भी पवित्र आत्मा लेकर के आएगी। God bless you.